हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और ये डिज़ाइन मैं बना रही हूँ बोट नेक पर। तो अगर आप इस डिज़ाइन को बनाते हैं तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बोट नेक का मेज़रमेंट लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमें टोटल लंबाई लेनी है पंद्रह इंच। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लीजिएगा, जितना भी लेंथ आपको तैयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आपको टोटल लेंथ यहाँ पर लेनी है। तो टोटल लेंथ मैं रख रही हूँ पंद्रह इंच। चौदह इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। तो इस तरह से यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं शोल्डर का नाप ले रही हूँ सात इंच पे। शोल्डर लिए हैं सात इंच और यहाँ से भी हमें सात इंच पे मार्क करना है। इस तरह से शोल्डर इन आर्म होल की मार्किंग कर लेंगे। अगर आपको बोट नेक का मेज़रमेंट नहीं पता है कि अपने साइज़ में आपको कितना नाप लेना है तो इसके लिए मैंने चैनल पर एक चार्ट अपलोड किया हुआ है बहुत टाइम पहले, आप उसमें देख सकते हैं और अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेज़रमेंट जान सकते हैं। शोल्डर और आर्म होल सात इंच लेने के बाद हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है नौ इंच और दो इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। अगर आपके पास फैब्रिक कम होता है तो डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। कमर का फोर्थ पार्ट लिया है, कमर है साढ़े सात इंच, तीस का चौथा भाग लेना है साढ़े सात इंच और डेढ़ यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए अलग से लिया है। एक इंच पे मैंने आर्म होल का शेप दिया हुआ है और यहाँ पर हमें इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। तो सिंपल देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है बैक पार्ट की। नीचे कमर तरफ से हाफ इंच ऊपर की तरफ लेते हुए मार्क कर लेना है और इस तरह से इसे कटिंग कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर शोल्डर को डाउन रखते हुए इसे कट कर लिया है। अब हमें इसे मेन फैब्रिक पर कट कर लेना है। तो मेन कपड़े पर भी इसकी कटिंग कर ली है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। अब देखिए मैं यहाँ पर गले का मेजरमेंट ले रही हूँ। गले की विड्थ रखी है मैंने चार इंच की और गले की लंबाई ली है तीन इंच। इस तरह से हमें देखिए यहाँ पर शेप दे देना है और यहाँ पर दो से ढाई इंच नीचे की तरफ मार्क करना है और यहाँ पर मैं मार्किंग कर रही हूँ विड्थ में चार इंच पे और इस लाइन को हमें नीचे की तरफ मिला देना है। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग कैसा भी शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर राउंड दिया है, आप चाहें तो यहाँ पर पान शेप भी बना सकते हैं। अब हमें पेपर पेस्टिंग लेना है। पेपर पेस्टिंग के हिसाब से इसे ड्रॉ कर लेंगे। देखिए नीचे जो मार्किंग दिख रही है उसी मार्किंग के ऊपर हमें इसकी मार्किंग कर लेनी है इस तरह से। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं होता है तो आप यहाँ पर सिंपल सिलाई लगाकर पलट के भी इसे बना सकते हैं और अगर आप पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो इससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी इसके अंदर। अब पेपर पेस्टिंग को मैं अंदर से भी कट कर रही हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसका कटिंग कर लिया है अच्छे से।
तो देखिए कटिंग करने के बाद इस तरह से हमें पेपर पेस्टिंग को पिन के साथ अटैच कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इसे प्रेस करके चिपका नहीं रही हूँ, सिलाई लगाकर ही मैंने इसे अटैच किया है। और आप सिलाई लगाकर या प्रेस करके दोनों तरीके से इसे अटैच कर सकते हैं कपड़े के साथ में। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है। अब हमें ऊपर वाला नेक जो है इसे कट करके निकाल देना है। तो कटिंग करने के बाद अब देखिए नीचे की तरफ रखा है मैंने मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को इसके ऊपर रख लेंगे। यहाँ पर हमें गले पर सिलाई लगानी है, तो पेपर पेस्टिंग के कॉर्नर से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर हम जो डिज़ाइन अटैच करेंगे इसे रेडी करना है। अब देखिए मैंने यहाँ पर कपड़े के पीस लिए हैं जिसकी लंबाई नौ इंच है और चौड़ाई में रखा है मैंने इसे साढ़े चार इंच। ये दो फैब्रिक हैं, ये देखिए ऊपर एक फैब्रिक है और इसके नीचे भी एक फैब्रिक है। टोटल चार कपड़े लेने हैं आपको। देखिए हमें तीन तरफ से यहाँ पर सिलाई लगानी है। एक तरफ से इसे खुला रखेंगे सिलाई लगाकर पलटने के लिए। तो इस तरह से बिल्कुल स्क्वायर में हमें सिलाई लगानी है, दोनों तरफ के कॉर्नर अच्छे से बनाते हुए। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। और अब देखिए हमें क्या करना है, बीच में से एक जगह से हम इसकी सिलाई खोलेंगे यहाँ से। इसके अंदर हमें डोरी डालनी होगी, तो इसलिए यहाँ पर आपको एक दो टाके को खोल लेना है। तो सिलाई का जो हमारा यहाँ पर थोड़ी सी सिलाई आपको खोल लेनी है, इतनी सिलाई खोलनी है कि सेंटर से खोलना है और इसके अंदर सेफ्टी पिन अंदर चली जाए, इतनी ही सिलाई आपको खोलनी है, क्योंकि बीच में हम यहाँ पर डोरी का डिज़ाइन बनाएंगे। सिलाई को निकाल लेने के बाद आपको इसे पलट करके सीधा करना है और इस पर अच्छे से प्रेस लगा लेनी है। अब देखिए यहाँ पर दूसरा वाला पैटर्न भी मैंने इसी तरह से तैयार कर लिया है। इसके बाद हमें डोरी तैयार करनी है इसके अंदर लगाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर कपड़े की सीधी पट्टी ही ली है, आप चाहें तो रेडीमेड वाली डोरी ले सकते हैं या फिर आप क्रॉस में डोरी को भी कट कर सकते हैं। मेरे पास इतना ही फैब्रिक था तो मैंने कपड़े की सीधी पट्टी ही कटिंग की है। तो ये पतला फैब्रिक है, आसानी से फोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल थोड़ा सा गैप रखते हुए हमने सिलाई लगानी है और इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है ताकि डोरी पलटने में हमें आसानी रहेगी। अब देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेने के बाद हमें इसे इस तरह से सुई धागे की मदद से पलट करके सीधा कर लेना है। डोरी को पलट करके हम सीधा कर लेंगे। हल्का हल्का आप इसे आगे की तरफ खींचेंगे तो डोरी जो है वो बाहर की तरफ आ जाएगी।
तो देखिए मैंने यहाँ पर डोरी बना ली है और अब हमने क्या करना है, डोरी को ये जो पैटर्न है हमारा इसके अंदर अटैच करना है। अटैच करने से पहले इस तरह से आपको यहाँ पर लाइन बनानी है। तो लाइन का जो गैप रहेगा वो बिल्कुल आधा इंच से भी कम रहेगा, जिसमें कि हमारी डोरी आसानी से इसके अंदर चली जाए। ये देखिए इस तरह से। तो डोरी को लगा लेने की यहाँ पर ये पैटर्न तैयार करेंगे इस तरह से। दोनों तरफ आपको सिलाई लगा देनी है, बीच में ये गैप रहेगा। ऐसे ही हमें इस पैटर्न पर भी सिलाई लगा लेनी है और बीच में गैप रहेगा डोरी इंसर्ट करने के लिए। अगर आप डोरी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप रेडीमेड वाली डोरी का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, पर अगर कपड़े की बनाकर लगाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो ये जो गैप यहाँ पर दिया हुआ है इसके अंदर हमें डोरी को सेफ्टी पिन की मदद से इंसर्ट करना है। और यहाँ पर देखिए डिज़ाइन की ये जो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ कपड़े की, इसकी अगर आप लेंथ थोड़ी और बढ़ाकर लेना चाहें तो ले सकते हैं, जिससे कि इसमें गैदर्स और भी ज़्यादा आ जाएंगी। और अगर आप इसकी जगह बॉर्डर यूज़ करना चाहते हैं आपकी साड़ी का, तो आप बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसका लुक और अच्छा लगेगा। तो देखिए एक पैटर्न मैंने रेडी कर लिया है, इसी तरह से मैं दूसरा पैटर्न भी तैयार कर रही हूँ। डोरी को इसके अंदर लगाने के बाद साइड से आपको डोरी को सिलाई लगाकर लॉक कर देना है। अब देखिए मैंने यहाँ पर बैक पार्ट लिया है और नीचे की तरफ से बैक पार्ट की थोड़ी सी सिलाई हमें खोल लेनी है डिज़ाइन को अटैच करने के लिए। ये देखिए थोड़ा सिलाई आपको दोनों तरफ से खोल लेना है। तो दोनों तरफ से थोड़ी थोड़ी सिलाई खोल लेने के बाद मैं ये पैटर्न को यहाँ पर रख रही हूँ। ये देखिए अच्छे से पिन के साथ इसे कवर कर देंगे ताकि ये बिल्कुल भी इधर उधर ना हो। इसके बाद हमें क्या करना है, ऊपर से भी पिन लगा देनी है इसे अटैच करने के लिए। अब हम लगाएंगे सिलाई। देखिए सिलाई आपको कैसे लगानी है, नीचे कमर साइड से लगानी है इस तरह से, और फिर पूरा नेक कवर करते हुए कमर साइड से दूसरी तरफ से भी सिलाई लगा लीजिएगा। तो नीचे कमर पे भी फिनिशिंग करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए सिलाई लगाने के बाद पिन को निकाल देंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। अब आपको सभी तरफ से फैब्रिक को कट करना है। गले के बीच में से यहाँ से कपड़े को कट कर देंगे और छोटे-छोटे कट्स यहाँ पर लगा लेंगे, जिससे कि कपड़ा जो है वो आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए।
कट्स लगाने के बाद आपको इसे पलट लेना है और डिज़ाइन को बाहर की तरफ निकाल लेना है। नेक को पलटने के बाद एक बार आप इस पर प्रेस कर लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा। और जब आप इसका फ्रंट पार्ट बनाएंगे तो फ्रंट पार्ट में आपको हाई हुक करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे ऊपर से ही पहन के पीछे की तरफ डोरी बांध सकते हैं, जिससे कि आपका ब्लाउज़ एडजस्ट हो जाएगा। देखिए, हमें ऊपर की तरफ एक सिलाई फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है इसके ऊपर। इस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, ये जो डिज़ाइन है वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा और ये डिज़ाइन आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब देखिए, हमें ऊपर का नेक यहाँ पर बना लेना है, तो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है बाहर की तरफ उसे कट करके निकाल देंगे। इस तरह से फैब्रिक को कट कर देना है और ऊपर वाला नेक जो है इसे फिनिशिंग करने के लिए मैं यहाँ पर क्रॉस पट्टी का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप पेपर पेस्टिंग लगाना चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। अब कमर में आपको प्लेट्स अटैच करनी है तो शोल्डर के यहाँ से कपड़े को अच्छे से फोल्ड कीजिएगा। आप पहले चेक करें कि कहाँ पर आपकी प्लेट्स अच्छे से सेट हो रही हैं, उसके बाद ही सिलाई लगाएं। तो यहाँ पर भी मैंने सिलाई लगा दी है और इसके बाद हमें यहाँ पर भी सिलाई लगा देनी है कमर में डॉट लगाते हुए। अब ले लिया है मैंने एक्स्ट्रा अस्तर का कपड़ा, उसकी आपको एक इंच की पट्टी कट कर लेनी है। पट्टी को इस तरह से जोड़ लेंगे और इससे हम ऊपर का नेक रेडी करेंगे। ये देखिए, पट्टी को आपको यहाँ पर इस तरह से लगा लेनी है। छोटे छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे जिससे कि पट्टी आपके आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगी। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है और छोटे कट्स यहाँ पर लगा लेने हैं। अब हम पट्टी को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड और एक सिलाई ऊपर से फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। इसी के साथ मेरा आज का नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।